यहाँ पे हमें कुछ डेटा पॉइंट्स दे दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है कि इस ऑब्जर्वेशंस का, इस दिए हुए डेटा का हमें mode पता करना है। अब जैसा कि हमें पता है कि किसी भी ऑब्जर्वेशन में जो हमें ऑब्जर्वेशन का सेट दिया हो, उस ऑब्जर्वेशन के सेट में से जो ऑब्जर्वेशन खुद को सबसे ज़्यादा बार रिपीट करता है वो उस ऑब्जर्वेशन का mode कहलाता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे मेरे पास ये जो टू है, वहाँ पे इस टू ने खुद को चार बार रिपीट किया है और फिर इस थ्री ने भी खुद को यहाँ पे चार बार रिपीट किया है। यानी कि जो दोनों ऑब्जर्वेशन है टू और थ्री, उन्होंने खुद को equal number of times repeat किया है। तो ऐसे केस में क्या करें अब, अब हम mode कैसे निकालेंगे? तो इस केस में ये टू और ये थ्री दोनों ही मेरे इस डेटा के mode हो जाएंगे। यानी कि अगर कोई मुझसे पूछेगा कि इस डेटा सेट का मुझे mode बताने के लिए, तो मैं बोलूँगा कि भाई इस डेटा का mode टू और थ्री दोनों ही हो जाएगा। तो बेस्ट केस सिनेरियो कब होगा? जब पूरे डेटा सेट में सिर्फ कोई एक ऑब्जर्वेशन खुद को maximum number of times repeat करे, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो मैं mode डायरेक्टली बता दूंगा कि जो ऑब्जर्वेशन खुद को सबसे ज़्यादा बार रिपीट कर रही है वो हो गई mode. इसके अलावा मान लो कुछ दूसरा सिचुएशन हो जिसमें एक से ज़्यादा ऑब्जर्वेशन खुद को equal number of times repeat कर रहे हैं, तो वो सारे ऑब्जर्वेशन ही उस डेटा सेट के mode कहलाएंगे, जैसे कि इस केस में हमने यहाँ पे देख लिया।